नवम अध्याय जो है उस पर हम चलेंगे, जिसको कि राज विद्या बताया गया है। Bhagavad Gita का प्रत्येक अध्याय उसको किसी न किसी योग का नाम दिया गया है। अर्जुन विषाद योग, सांख्य योग, भक्ति योग, मोक्ष संन्यास योग, पुरुषोत्तम योग। और ठीक ऐसे ही जो नवम अध्याय है उसको कहा गया है Raj Vidya Yog. बात गौर करने लायक है कि श्रीमद् Bhagavad Gita में प्रत्येक अध्याय को एक योग की संज्ञा दी गई है। योग अर्थात वो जो मनुष्य को जोड़े, जो आत्मा को परमात्मा से जोड़े। तो हर अध्याय अपने आप में भगवान के एक भिन्न पहलू को प्रस्तुत करता है। जैसे किलाइडोस्कोप होता है ना, आप घुमाते रहेंगे, हर बार छवि अलग दिखेगी। ठीक ऐसे ही श्रीमद् Bhagavad Gita में है, किसी भी अध्याय को उठा लीजिए, एक ईश्वर प्राप्ति की भिन्न छवि दिखेगी। और जगह-जगह जब ये कोई भी अध्याय खत्म होता है उसको बताया गया ब्रह्म विद्या, कि मनुष्य ब्रह्म के आचरण में कैसे रहे, अर्थात हर समय एक आनंदित भाव में कैसे रहे। वैसे ऐसा संभव है नहीं पृथ्वी पर कि मनुष्य हर समय खुश ही रहे। हो सकता है उसके दांत खराब हों और हर समय वो हंसता हुआ दिखे, परंतु मन सबका हर समय अच्छा रहे ये लगभग असंभव है। इतना तो हो सकता है किसी का 23 घंटे अच्छा रहे, किसी का 22 घंटे अच्छा रहे, किसी का 23 मिनट अच्छा रहे, किसी का 23 दिन में एक आधी बार अच्छा रहे, ये तो संभव है। पर यह संभव नहीं कि मनुष्य हर समय हंसता रहे। खास करके जब तक आप समाज में रह रहे हैं, समाज आपको हंसने नहीं देगा। अगर आप प्रसन्न हैं भी, कोई ना कोई जो है खि-, आपकी खीर में नमक डालने वाला जरूर आ जाएगा। परंतु फिर कैसे जिया जाए, ये जो अध्याय है उस दृष्टिकोण से देखा जाए तो अत्यंत महत्वपूर्ण है कि भक्ति कैसे की जाए और संसार में कैसे रहा जाए कि मनुष्य राजविद्या, एक होता है अष्टांग योग, एक होता है राजयोग।
एक होती है राजविद्या, कि मनुष्य प्रवृत्ति के मार्ग पर चलता हुआ, समस्त संसारिक सुखों का भोग करता हुआ कैसे सुख से, आनंद से जीवन को व्यतीत कर सके। क्या कोई ऐसा मार्ग है जिससे मनुष्य के हृदय का कलेश जो है वो चला जाए या कम हो जाए? अगर ऐसा कोई मार्ग है तो मुझे नहीं लगता सनातन धर्म में श्रीमद् Bhagavad Gita से बढ़कर कोई शास्त्र है जो उस पर प्रकाश डाल सकता है। हैं योग सूत्र हैं, मनुस्मृति है, उपनिषद हैं, पुराण हैं, परंतु जो ज्ञान भगवान ने Bhagavad Gita में दिया है वैसा नित्य ज्ञान, वैसा शाश्वत ज्ञान आपको कहीं भी नहीं मिलेगा। इदम तु ते गुह्यतमम प्रवक्ष्याम्य अनसूयवे ज्ञानम विज्ञान सहितम यत् ज्ञात्वा मोक्षस्य अशुभात्। कौन्तेय, मेरे मुख से अब तुम ऐसा ज्ञान सुनो जिसको जानने से यत् ज्ञात्वा मोक्षस्य अशुभात्, जिसका ज्ञान मात्र होने से मनुष्य मोक्ष की प्राप्ति करता है और समस्त अशुभ से दूर हो जाता है। जीवन में जो भी अशुभ है उसका नाश हो जाता है, वो पीछे हट जाता है। ज्ञानम विज्ञान सहितम। एक होता है ज्ञान, एक होता है विज्ञान। ज्ञान होता है जो हर मनुष्य का अलग-अलग होता है। हर व्यक्ति जीवन को अपने दृष्टिकोण से देखता है। ज्ञान वो होता है जो भीतर से उपजता है, जिसका स्फुरण जो है भीतर से होता है। ज्ञान वो होता है जिसके आधार पर मनुष्य जीवन में किसी भी कर्म का, धर्म का, विचार का निर्णय करता है। और याद रहे, केवल ज्ञान ही मनुष्य को मुक्त कर सकता है। इसका अर्थ यह नहीं कि किताबें पढ़नी शुरू कर दे व्यक्ति। Om Swami की लिखी हो तो चलो कोई बात नहीं, माफ किया, पढ़ लेना। ज्ञान का अर्थ यह नहीं कि मनुष्य किताबें पढ़नी शुरू कर दे और बोले मैं ईश्वर में विश्वास नहीं रखता, मैं केवल ज्ञान के मार्ग पर चल रहा हूं। वो ज्ञानता नहीं, अज्ञानता है। ज्ञान वो होता है जो आपने अपने अनुभव, अपनी चेतना, अपनी बुद्धि, अपने संस्कारों, अपनी शिक्षा के अनुसार जिसको बनाकर, जिस भूमि पर, जिस चेतन अवस्था की भूमि पर जिसको सींचा गया है, उसमें से कैसा पौधा निकला है। रसहीन है, रसयुक्त है, फलहीन है, फलयुक्त है, सुगंधयुक्त है या कड़वा है, वो ज्ञान की परिभाषा है। ऊर्ध्वमूलमधः शाखमश्वत्थं प्राहुरव्ययम्।
कि ये संसार रूपी जो पेड़ है ये उल्टा है, ऊर्ध्व है। और अधो मने उल्टा, ऊर्ध्व मने इसकी मूल जो है ऊपर की ओर है। ऊर्ध्वगति मने ऊपर, अधोगति मतलब नीचे। ऊर्ध्व मूलम, इसकी मूल जो है ऊपर की ओर है। और विज्ञान वो होता है जो निष्पेक्ष होता है। ज्ञान सापेक्ष होता है, रिलेटिव होता है, परंतु विज्ञान निष्पेक्ष होता है। अर्थात हाइड्रोजन के दो मॉलिक्यूल्स लिए, ऑक्सीजन का एक लिया, कोई भी किसी को भी दे दीजिए, यदि वो उनको जोड़ देता है तो उसको जल की बूंद प्राप्त हो जाएगी। चाहे वो व्यक्ति विज्ञान में विश्वास रखता है या नहीं रखता। उस विशिष्ट ज्ञान को, वो ज्ञान जो किसी पक्ष या विपक्ष में नहीं आता, जो निष्पेक्ष है, उसको विज्ञान बोला गया है। तो भगवान ने कहा ज्ञान विज्ञान सहितम। ज्ञान भी बताऊंगा कौन तय, और विज्ञान भी बताऊंगा। और इस अध्याय में जो श्री कृष्ण ने ज्ञान दिया है, जब भगवान ने अपने मुखारविंद से इतने सुंदर वचन कहे हैं, मेरा ऐसा मानना है कि यदि वास्तव में मनुष्य उनका स्मरण रख सके तो जीवन में दुखी नहीं होगा, उसके जीवन में क्लेश नहीं रह जाएगा। जैसा कि मेरा क्या कहना, भगवान ने स्वयं कहा मोक्षस्य अशुभात यत ज्ञात्वा मोक्षस्य अशुभात। वो स्वतः ही मोक्ष की ओर बढ़ जाएगा व्यक्ति, उसको मोक्ष की प्राप्ति निश्चित रूप से होगी। और जीवित अवस्था में मोक्ष की मात्र एक परिभाषा है, वो व्यक्ति जिसके मोह का क्षय हो चुका हो, वो व्यक्ति जिसके मोह का नाश हो चुका हो, वो मुक्त हो गया है, वो मोक्ष को प्राप्त कर गया है। सबसे परम मोह जो है मनुष्य को स्वयं से होता है। सबसे अधिक मोह जो है प्रत्येक व्यक्ति को स्वयं से होता है। वो स्वयं के अहंकार से और स्वयं की विद्वता से या स्वयं की एक छवि से। प्रत्येक मनुष्य ने स्वयं को एक कहानी बताई होती है, उस कहानी के आधार पर उसने अपनी, अपनी एक छवि बना रखी होती है।
तो जब जब कोई भी उस छवि को, जैसे जल में मनुष्य अपना प्रतिबिंब देखता है और कोई आकर जल में थोड़ा ऐसे हाथ कर दे और सारा प्रतिबिंब जो है हिल जाता है, ठीक ऐसे ही कोई भी मत, कोई भी व्यक्ति जो उस छवि को हिलाता है तो हमें बड़ा कष्ट होता है, क्योंकि हम अपनी छवि को देख रहे हैं, हमें उस छवि से प्रेम हो गया है। किसी भी कहानी को अपने आप को बार-बार बताते रहेंगे तो उस कहानी से मनुष्य को प्रेम हो जाता है। कोई दूसरा आपको कोई कहानी बताए, हो सकता है उस पर कोई ना विश्वास करे। कोई अनजान व्यक्ति आपको एक कहानी बताए तो आप उस पर विश्वास नहीं करेंगे। आपको आपका मित्र कोई कहानी बताए तो आप उस पर कुछ-कुछ विश्वास कर लेंगे, परंतु यदि आप स्वयं को एक कहानी बताएंगे, आप उस पर पूर्ण विश्वास कर लेंगे। यही अहंकार का लक्षण है, यही मोह का लक्षण होता है।